वेल्कम टू सिंग्फूड लवर नमस्कार अदाप सर्याकाल आप सबका स्वागत सिंग्फूड लवर चैनल में सिंग्फूड लवर चैनल में आज हम बनाने जा रहे हैं मिन्ट चट्नी इस चट्नी की खासित यह कि 20 दिन तक इसका कलर फेट नहीं होगा अगर आप हमारे मै इस चीडिंट्स चाहिए यह है को रिंडर गालिक विनेगर सॉल्फ मिंट जिंजर और ग्रीन चिविंट्स हमने इसके अंदर हाफ पफ पानी डाल दिया है अब हम इसके अंदर मिंट के पत्ते डालेंगे यह एक छोटा बंच है जिसमें से हमने सारे पत्ते अलग कर दिये डंडी एक भी नहीं है इसके अंदर मिंट को अच्छे से दो लिए इसमें मिटी बहुत होती है इसको हमने तीन बार ही दोया अच्छे कुले पानी से अब हम इसके अंदर कॉरेंडर डाल रहे हैं थोड़ा सा मिंट एक कप खुरिंडर डाला हमने और चार ग्रीन चिली हमने इसको दो बागों में बाढ़ दी रबदन डाल रहें तो टीएसपी स्पून हमने जिंजर को थोड़ा सा बारी चॉप कर दिया ताकि जब मिक्सी गुमाया तो ज्यादा गुमाना ना पड़े इसके कारण जिंजर पीस्टने में टाइम लगाता है अमने इसको छोड़ा तुकड़ों में कर दीगें यह हम इसके अंदर पांच क्लॉप गार्लिक की डाल दी है हम इसके अंदर एक टीए स्पून वेनेगा डाल रहे है और दो टेबल स्पून आइल स्पून आप स्वादमसा डाल सकते हैं हम इसके अंदर वन एंदर हाफ टीए स्पून डाल रहे हैं स्पून अब इसको ग्रैंड कर लेंगे कर दो कि ने बीच बीच में चमच की मद अच्रे जो उपर में था उसको ने चमच में ने नीचे कर रहा था अब यह देखे हैं हमारी चटनी ग्राइंड हो चुकी है पर कितनी हजीच है अंदर चटनी हमेशा एयर टाइट कंटेनर में डाले उसका कलर फेर नहीं होगा यह देखे है चटनी का कलर यह हमारी चटनी बन के त्यार हो गई है अब आप भी इस चटनी को बनाई है और हमें बताइए कि आपको मारी रेसिपी कैसी लगी आपको शोर बहुत अच्छी लगेगी और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप नहीं है और आप अपनी फैमली मेमर्स के सा लगती है और अपना बैला कंद बादी ताकि हमारी जो नई रेसिपी है वह आपको अपडेट हो जाए इसी के साथ आप से जादत मांगते हैं आपका बहुत-बहुत धन्वाद सिंग फूड लवर